नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल Life Chronicles पे। इस वीडियो में हम देखेंगे एक 4K Monitor जो कि मैं अपने लिए भी देख रहा हूँ। जैसा कि मैं पहले वीडियो में डाल चुका हूँ, मेरा मॉनिटर ख़राब हो गया था। तो हम एक मॉनिटर देखते हैं, अभी फ़िलहाल देखते हैं कौन सा सबसे प्राइस कम है। अमेज़ोन पे मैं चेक कर लेता हूँ, फिर उसकी डिटेल हम चेक करते हैं। तो दोस्तों अमेज़ोन मैंने खोल लिया अपना, इस पर मैं देखता हूँ 4K Monitor सबसे लीस्ट कौन सा है, तो उसकी हम स्पेसिफिकेशंस देखते हैं। तो एलजी का पच्चीस चार सौ, एसर बाईस हज़ार, बेनक्यू सत्ताईस हज़ार, सैमसंग अट्ठाईस, इकतीस, पच्चीस, सारे महंगे ही है। एक ये भी है तेईस हज़ार छः सौ का। तो ठीक है, दो मॉनिटर देख लेते हैं इस वीडियो में हम। एक तो ये एसर का CB282K 28 inch, ये वाला, इसे मैं ओपन कर लेता हूँ न्यू टैब में। और सेकंड मैं देख लेता हूँ आपका ये बाईस हज़ार का जो चल रहा है Acer Nitro VG280K, ये भी 28 इंच का ही है, इसे भी मैं ओपन कर लेता हूँ। पहले देखते हैं बाईस हज़ार वाला। तो ये रहा हमारा बाईस हज़ार का Acer Nitro VG280K 28 inch ultra HD 4K three eight four zero into two one six zero IPS gaming LCD monitor with LED backlight technology. AMD FreeSync भी बता रहा है, HDR10 भी है, दो HDMI के पोर्ट है, एक Display Port है और बॉक्स में हमें मिलेगी HDMI cable और Stereo speaker भी है और Eye care भी है, ठीक है। और इसकी वारंटी है आपका 3 इयर्स मैन्युफैक्चरर वारंटी। बट आप एक चीज़ का ध्यान रखना, डिस्प्ले डैमेज ना हो, जैसे मेरे साथ हो चुका है, मेरी प्रीवियस वीडियोस देख लेना, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा उस प्लेलिस्ट का। तो वो रिपेयर नहीं होता, चाहे 3 साल की वारंटी हो। मेरा एक महीने में डिस्प्ले टूट गया था तो वो बेकार है, वो रिपेयर ही नहीं करते हैं। तो इसका बस आप ध्यान रखना, क्योंकि प्राइस बाईस हज़ार है। इसमें रिफ़्रेश रेट है 60 हर्ट्ज़। तो यहाँ आप देख सकते हो 28 इंच, 300 निट्स की ब्राइटनेस है, IPS zero frame monitor है, AMD FreeSync technology है। सो ये तो अमेज़ोन का डिस्क्रिप्शन दे रखा है। बाकी हम देखते हैं तो ये 30 अगस्त 2020 को फर्स्ट अवेलेबल हुआ था। कंपनी की साइट पे हम इसकी डिटेल्स और देख लेते हैं। सो ये मैंने ओपन कर लिया है Nitro VG280K wide screen LCD monitor. इसमें आप देखोगे show off your AMD FreeSync fineness. तो आपको एक बार फ़ोटोज़ मैं दिखा देता हूँ। फ्रंट से ऐसे है, साइड लेफ़्ट साइड से ऐसे है, राइट साइड, बैक।
राइट बैक और ये बिल्कुल साइड से। तो इसकी टेक्निकल इंफॉर्मेशन हम चेक कर लेते हैं। 28 इंच का है, 4K ultra HD है, IPS panel है इसमें, और रिस्पॉन्स रेट है 4 मिली सेकेंड, सिक्सटीन इस टू नाइन की रेशियो, बैकलिट टेक्नोलॉजी है, LED, wall mountable है, HDR10 है, फ्रीक्वेंसी आप देख सकते हो, HDMI और Display Port दोनों की दे रखी है, हॉरिजॉन्टल फ्रीक्वेंसी, वर्टिकल फ्रीक्वेंसी, और क्लास है 28 इंच, और एडजस्टेबल हाइट का ऑप्शन इसमें नहीं है। बाकी ये tilt एंगल और एडजस्टेबल डिस्प्ले pivot ये भी नहीं है, नो। audio हम देख लेते हैं, स्पीकर दे रखे हैं 2 वॉट के इसमें। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स आप देख सकते हो, वैसा माउंट कंपैटिबल है ये, और 100 बाय 100 का जो वैसा माउंट स्टैंडर्ड होता है वो आपको लगाना है। कलर ब्लैक, बाकी ये डिटेल्स हैं, height with depth, height with stand, width with stand, depth with stand, weight है इसका इतना। और वीडियो का कॉन्फ़िगरेशन हम देखते हैं तो three eight four zero into two one six zero resolution आपको मिलेगा। 1.07 बिलियन कलर्स हैं इसमें, तो आपको अच्छे कलर्स मिलने वाले हैं इसमें। कलर डेप्थ आप देखोगे तो 8 बिट है, और डायनेमिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो आप देखोगे वो दे रखी है आपको। ब्राइटनेस इसमें 300 निट्स की है, और AMD FreeSync भी है, लेकिन Display Port पे ही आपको मिलेगा वो, HDMI पे I think नहीं मिलेगा वो। बाकी पैकेज में आपको मिलेगा एक तो मॉनिटर, एक HDMI cable और एक पावर कॉर्ड। इसमें आपको एक HDMI मिलेगा, हेडफोन मिलेगा, Display Port मिलेगा, नंबर ऑफ Display Port एक ही है। और स्टैंड बाय पावर कंजम्पशन आप देख सकते हो 500 milli watt, off mode 350 milli watt, operating power consumption 31 watt का है भैया। ठीक है, ये सारी तो हो गई इसकी डिटेल्स। बाकी सपोर्ट में तो अभी हमें कुछ ऐसा चाहिए नहीं। फिर हम देखते हैं दूसरा मॉनिटर। सो ये हमारा सेकंड मॉनिटर है तेईस छः सौ का, 23,604। ये भी ऑलमोस्ट सेम ही है जैसा कि आप देख सकते हो। एसर का 4K है, resolution three eight four zero into two one six zero, I P S L C D monitor, LED backlit, AMD FreeSync। बस इसमें जो डिफरेंस है I think height adjustable है और pivot मूवमेंट है इसमें। तो इसमें भी आपको 3 साल की वारंटी मिल रही है और 7 डेज़ रिप्लेसमेंट। तो रिप्लेसमेंट रीज़न भी आप देख सकते हो, physical damage, defective, wrong and missing item, तो 7 दिन में आपका रिप्लेसमेंट हो जाता है। तो एक मेरे पास आया भी था मॉनिटर, डैमेज्ड आया था, उसकी भी मैं वीडियो डालूँगा आपको बना के। तो कर्व्ड मैंने मंगाया था, तो वो डैमेज्ड आया था मेरे पास प्रोडक्ट, तो उसकी मैंने वीडियो बनाई थी अनबॉक्सिंग की, बट मैंने डाली नहीं। बट बाद में अमेज़ोन से बात करके रिजॉल्व हो गया था वो इशू भी। तो आपको देना पड़ता है proof, proof in sense photo वगैरह खींच के आपको देनी पड़ती है, वो आपको कस्टमर केयर वाले बता देंगे। इसमें आपको वही सिक्सटी हर्ट्ज़ ही मिलेगा रिफ़्रेश रेट। बाकी इसकी डिटेल भी हम कंपनी की वेबसाइट पे देख लेते हैं, बट ये देखते हैं फ़र्स्ट कब अवेलेबल था। ये भी फ़र्स्ट अवेलेबल हुआ है 16 सितंबर 2020 को, तो इतना लेटेस्ट तो है नहीं, फिर भी देखते हैं कंपनी की वेबसाइट पे क्या दे रखा है। तो ये रहा हमारा कंपनी की वेबसाइट पे C B two eighty two K wide screen L C D monitor. इसकी फ़ोटोज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फ्रंट से है, front left, front right, back, back right, ये राइट साइड से और ये लेफ़्ट साइड से। तो ये Height adjustable होगा और आप इसे मूव भी कर सकते हो। तो यहाँ हम इसकी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। ये 28 इंच का है, फोर के अल्ट्रा एच डी है, I P S panel technology है, 4 millisecond response time, aspect ratio sixteen is to nine, backlit L E D, wall mountable, H D R ten और ये हॉरिजॉन्टल फ्रीक्वेंसी, वर्टिकल फ्रीक्वेंसी। तो जो मैं कह रहा था कि मेन डिफरेंस यही होगा, एडजस्टेबल Display Port वो भी है इसमें। स्पीकर सेम है, येस, दो वॉट के, और वैसा माउंट कंपेटेबल है, येस, वही सेम स्टैंडर्ड हंड्रेड बाई हंड्रेड। और इसका वेट आप देख सकते हो 5.19 के जी सिर्फ मॉनिटर का, और अगर आप स्टैंड लगाते हो तो 7.25 के जी। वीडियो की डिटेल्स हम देख लेते हैं, सेम है three eight four zero into two one six zero, sixty hertz, one point zero seven billion colours, eight bit colour depth, brightness तीन सौ nits, A M D FreeSync, display port पे। पैकेज में आपको L C D monitor, H D M I cable और पावर कॉर्ड। तो सेम जो हमने अभी पहले चेक करा था इस वीडियो में मॉनिटर, सेम सारी चीज़ें वही हैं, बस आपका वो अलग कर दिए कि भाई ये Height adjustable है और आप एक जगह रख के इसे घुमा सकते हो लेफ़्ट राइट, बस वो। बाकी पावर कंजम्पशन भी आप देख सकते हो सारी सेम ही है। तो दोस्तों ये थे हमारे दो monitor, C B two eighty two K wide screen और Nitro V G two eighty K wide screen L C D monitor. तो दोनों ऑलमोस्ट सेम ही कॉन्फ़िगरेशन के हैं, बस डिफरेंस आपको एक ही मिलेगा इनमें कि एक Height adjustable है और आप उसको एक ही जगह पे घुमा सकते हो लेफ़्ट राइट। बाकी फीचर्स आप देखोगे तो ऑलमोस्ट सेम ही है दोनों के। अगर आपको Height adjustable चाहिए और एक ही जगह पे मूव कर सके वैसा चाहिए तो आप दे सकते हो दो हज़ार रुपये फालतू, वरना सेम ही दोनों में फीचर्स हैं और स्पेसिफिकेशंस हैं और पैकेज में भी जो आएगा वो भी सेम ही है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दूसरी कंपनी के मॉनिटर देखेंगे। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और बड़ों का आदर कीजिए। धन्यवाद।